Hello everyone, this is Manisha Dungwal और आज हमारा हिन्खोच के इस वीडियो शेशन का तॉपिक है लव इडियम्स तो आज हम देखेंगे कुछ ऐसे इडियम्स जो लव से रिलेटिद हैं तो आईए स्टार्ट करते हैं तो जो हमारा फॉर्स्ट है वो है अ मैच मेड इन हेवन मतलब ऐसे का पल्स जो एक दूसरे के लिए पॉफेक्ट हो मतलब अ पॉफेक्ट कॉंबिनेशन अफ टू पीपल उसे हम कहेंगे अ मैच मेड इन हेवन अब हम देखेंगे अ मैच मेड इन हेवन का एक्जामपल वो जल्दी ही शादी कर रहे हैं उनकी जोड़ी स्वर्ग से ही बनके आई है और हमारा नेक्स्ट इडियम है है हेट ओवो हील्स हेट ओवो हील्स का मतलब है to be in love with someone very much मतलब जब आप किसी के साथ पूरी तरह से प्यार में होते हैं तब हम यूज करेंगे हेट ओवो हील्स का और अब हम देखते हैं हेट ओवो हील्स का एक्जामपल वो अभी कुछ दिन ही पहले मिले और तुरंट एक दूसरे के प्यार में पढ़ गये और नेक्स्ट है हमारा to be smitten with someone to be smitten with someone मतलब to be completely captivated by someone and feel immense joy मतलब किसी के लिए पूरी तरह से captivated हो जाना और बहुत जादा खुशी महसूस करना मतलब प्यार में पागल हो जाना यही है to be smitten with someone का मतलब और अब हम देखते हैं to be smitten with someone का एक्जाम्पल Alia is smitten with Varun She is continuously talking about him Alia Varun के प्यार में पागल हो गई है वो लगातार उसकी ही बाते कर रही है हमारा next idiom है Love at first sight Love at first sight का मतलब है Falling in love with somebody the first time you see them मतलब किसी से पहली नजर में जब हमें प्यार हो जाए उसे हम कहेंगे Love at first sight जब जब हो जब प्यार में जब है यह पहली नजर का प्यार था जब वो मिले थे पर यह जादा समय तक नहीं चला आप जो हमारा लास्ट इडियम है वो है to be a soulmate to be a soulmate का मतलब है वो understand and accept the other person completely जब कोई पूरी तरह से एक दूसरे को accept कर लेता है मतलब एक अच्छा जीवन साती या फिर एक अच्छा दोस्त तब हम यूज करेंगे इडियम to be a soulmate अब हम देखते हैं to be a soulmate का example my husband is my best friend and my soulmate मेरे हजबन मेरे एक बहुत अच्छे दोस्त और जीवन साती है I hope you all enjoyed this session so please like, share and subscribe thank you